लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्टरा चनल्स को प्रेस्ट। सब्सक्राइब काम की बात अभी तो सोकर उठाओ वेयर तुमारे सुमिंग पूल पे सुने हैं सरकार 572 ना restorka तुम में लिए काम करूगी हुकम करो सरकार सुमिंग फूल में छलांग लगा दो और फिर कभी उब नहीं आना प्रामिस ठामिस मॉर्निंग अंकल गुल मॉर्निंग बेटा कहीं बहार जा रहे हूं कोई काम था क्या हां कुछ से चेक साइन करवाने थे लाइए कर देता हूं आज शाम चार बजे बोर्ड अफ डिरेक्टर्स की मीटे हैं कैंसल कर दीजिए बिजनस का मामला है बेटा तुम्हारे फाइदे की बात है फाइदा बहुत हो चुका है और डौलत भी बेहद जमा हो चुकी है बलके डौलत मेरी जिंदगी का बोज बन गई है मैं तंग आ चुका हूं और कोई काम तो नहीं था मुझसे बेटा तुम्हारे नाम एक रिजिस्टिट लेटर है पढ़ लीजे पर्सनल था इसलिए मैंने खोला नहीं पर्सनल और आपसे आज तक मैंने आपसे कोई चीज चुपाई है अंकल खोली और पढ़ लीजे अच्छी बात है चोटे बाबु आप मुझे नहीं जानते लेकिन मैं आपको अच्छी तरह से जानता हूं पिछले दो महीनों से मैं सख्त बिमार हूं और आप बचने की कोई उमीद नहीं ये चिठी में आपको इसलिए लिख रहा हूं के एक व्यानक राज मेरे दिल में पल रहा है जिसका जानना आपके लिए बहुत जुरूरी है आपका सेवक रामदास रामदास आप जानते बड़े सरकार के मौत रैसे हुई हाँ शिकार केलते वक्त खोड़े से गर गेते नहीं एक अत्यारे नाकुने बड़े सरकार का खोन क्या नहीं कुछ साल पहले बड़े सरकार जमीन खरीब में आये थे बस पंदा दिन यहीं लेने वाले थे एक राम कौन हो तुम सुना है कर तुम यहां जमीन खरीब में आये हो ठीक सुना है और जिनकी जमीन है उनके साथ साथ पका हो चुका है हो चुका था मगर आप उनमें से कोई जमीन बेचने को तयार नहीं है क्यों मेरे डर से आखर तुम हो कौन पॉपी सिंग पॉपी सिंग डाकु क्या तुम समझते हो कि मैं तुमसे डर जाओंगा जो उससे नहीं जरता वो मरता है मकाल को चारत तरह से छनली कर दो करने करें करीज़ए जरत शाओंगा मुझे मराव और समझकर बोलो पाग करें कुछ देर बाद मुझे होश आया मैंने पुलीस मेरा पठल लिख वाई पीड महेने तक मैं अस्पतान ने परारा वहाँ वहाँ जबता चला कि पपी सिंग पुलिस कहा दो मारा गया लेकिन जोटे बाबू वो जालिम खुरी अभी तक जिन्दा है तुमें कैसे मालू तीन मेने पहले मैंने उसे घीम कर की पाड़ियों में देखा था लेकिन रंदास मैं यखिन है वो पपी सिंग था मैं उसे खुनी चहरे को कभी नहीं बूल सकता उसे देखते ही मैंने पुलिस को ख़वर दी लेकिन उने यकिन ली आया और फिर मैंने आपको जिटी लेगी लेकिन जोटे बाबू आप पॉपी सिंग का पॉपी सिंग मेरे बाप का खुनी है और उसे सदा मिलने ही चाहिए लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप इस केस की तखिकात भी से करें मैं तुम्हारे जजबास समझता हूँ आज से पंद्रा साल पहले पॉपी सिंग मेरे सामने मारा गया मैं उस पॉलिस पार्टी का साथ था जिन्होंनों का पीछा किया और एक उंची पारी बने घेर लिया महां गोलिया चरी हमारे कुछ सिभाई मारे गए लेकिन डाखों मैंसे कुई जंदा नी रा कुछ जाखों पार्टी से गिरकर नीचे नदी बह गए गए उनी मैंसे एक पापे सिंग था लेकिन हो सकता है कि वो बच गया हो हो सकता है लेकिन पंदरा साथ ने पुलिस वालों ने ना तो उसे देखा न उसके बारे इंको सुना मरता हुआ आद्मी कभी जूट नहीं बोलता सर हमने ये केस बंद कर दिया सर क्या ये फोटो आप उसे दे सकते हैं किस लिए इसलिए कि आपकी तरह मेरे लिए खानोन की कोई बंदिश्री पापी सिंग जहां भी हो मैं उसे धून ने पालूँगा और उसके जिन्दा होने का सुबूरत आपके सामने पेश करूँगा अगर ऐसा हो सके यकीन रटको और किसी का क्या जरूरी हो पिरूँगा यह तुर लग लिए राकेश मेरी बात मानो तुम मत जाओ जो पुलीस नहीं कर सकी वो तुम कैसे कर सकोगे खामाखा अपनी जान खत्रे में क्यू डालते हो आज तक मैं आश वाराम की जिन्दगी गुजारता रहा अंकल इसलिए के आपने मुझे पिता जी की मौत की असलियत नहीं बताई पिता जी का कातिल जिन्दा है और कानून उसे सजा नहीं दे सकता अब मेरी जिन्दगी का एक ही मकसद है अपने पिता की मौत का बदला लेना कि अपना तर्मошतमर अला भाज़ मैं अजय हो एक राहगीर हो रास्ता भूल गया हो सुना इस पहाड की पीछे गाउं है लेकिन तुम वहां नहीं पहुंच पाऊगे क्यों क्यों मुझे तुमारी सूरत अच्छी नहीं लगती और मुझे तुमारी मूचे अच्छी नहीं लगती ज्याओ तुम जाओ जाओ कर दो कर दो कर दो कर दो कौन हो तुम पर्देशी कहां से आये हो पहारवाले रास्ते से तुमको किसने रास्ते में रोका नहीं रोकने की कोशिश की लेकिन वो उस दुनिया से जा चुके हैं कर दो हर दो हो एफ याorry जा दो ए को ए सनंसा जा या जाँ आकला सकते हैं। कर दो दो वाद लाद लुट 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 बहात लंबास अभर रहा काफी थांगी ओो तुम्हारे पास को ऐसी चीज है जिस से थकन दूर हो सके हाई साथ तो फिर दे दीजिये अच्छा साथ मेटी लग गई है साफ कर देता हूं ओ ना ना अच्छा तुम लोग ने मुझे मारा किनो जान की खैरिया चाहते हो तो यहां जिर फौरण चले जाओ लेक्न भाई मेरी तुम लोगों के साथ कोई दुश्मनी नहीं मैं तुम लोगों को जानता तक हूं तुम्हारे लिए इतना जानना काफी है कि जिस जगा पर हमारे गिरोप्याद में रहते हो उस जगा पर किसी के आनिकी हिमत नहीं होती तुम शायद इस इलापे में नए आये हो कौन हो तुम? कहां से आये हो? और किसली आये हो? मेरे पास तुम्हारे तीनों सवालों का सिर्फ एक ही जवाब है क्षेश करते हैं नाइ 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 मैंने तुम से कुछ मांग राता माय आता, माय आता तुम भी इनके साथ हो हम जानते हो मैंने तुम्हें क्यों छोड़ दिया ये कच्रा साफ करने के लिए इन कुत्तों को उठाकर फॉरान यहां से ले जाओ जल देख लेजी सोडा सोडा से लेजी आपका हाँ पहाँ जाँ जाँने जाँने बहुत दोमेग गिलों की नवीमे एक शेर शेर नवरा बहुत शेर अरे वाह, वाह, मदा रहाएगा, इस बाद में दो गूट और होया है क्याशी है? कोई बूट पारवा है नहीं? यह चोटी हो गई, तुसी दाओ सुरा, यहां कुछ दिनों के लिए कमरा मिल सकता है शेयर साब, तुम्हारी दिन में की कुछ घंटों के लिए और तुम कुछ दिनों के बाद के लिए ना, क्यों वाना तुम्हारा है ना, इनका घ्रोह लेए तुम्हे कल सुबह तक जिंदर नहीं चोड़ेंगे अहां बाबुजी, यह ची कह रहा है आप फोड़े से जड़ी जाएए यहां आप जो कोई मदद नहीं करेगा सारे अलाखे में यहां को ऐसी जगे नहीं जहां मैं कुजिन रह सकूँ है, सिर्फ एक जगे है, ठाकू रंजिन सिंग की हवेली शेर भुड़ा होगा है, फिर भी शेर, शेर है यह हवेली यहां से कितनी दूर है? 25 मिल दूर हिंदुस्थान के सारत के उस पर सारी सलामत पहुचने के लिए सिर्फ एक ही रस्ता है शरावी, एक बोतल का सवाल है रात को पी, सुवा तुवा कर ली रींद के रींद रहे, हज से जंडर रहे शराब, अभी तुरे सी पीलो रात लंबी, जिन्दी की छोटी, मुझे असर लगता है दाखुर साब की हरेली तक पहुचने से पहले ही पहुचने में माड़ा रहा काउन बादूर? शैतान की अलाद, लूटे रहा, खतिया रहा तो क्या वो कोई दाखु है? डाखु, अरे डाखु तो डागा रालता है, और माल लेके चला जाता है लेकि वो बादूर के आदमी, ना किसी के घर छोड़ते है, ना किसी की जन क्या सराई में जो आदमी मिले थे, वो बादूर के आदमी थे? अहाँ, नहीं, क्या बोल दिया, मर गया है, नहीं बादूर का डाखा है? मैं तुस्य शराब के आदमी को जानता हूँ, वहादूर किसको नहीं जानता हूँ मल गये, अरे! मैंने पूछा बादूर का डाखा है? धारू ख़दाव, मेरा काम भी ख़दाव बोराई धाकूर साहब की अवेली सिर्दा चले गए, सिर्दा रावराम आप अगर जिन्दा रहेंगे तो फिर मेरेंगे रावराम रुक जाओ तुम जहां से ब्याय हो, फारून आपस चले जाओ वरना गोली मार दूगी क्या? जादे हो या नहीं? सुनाई नहीं देता, बहरा हूं, बहरा कौन हो तुम? कहां से आया हो? कौन हो? तुम तो इतनी जोर से चिलाई, कि मैं सच-मुच बहरा हो जाता तुम? अभी तु बहरे थे? था, जान बचाने के लिए अब बताओ तुम कौन हो, बताओ मैं ठाकुर रंजित सिंग्स की बेटी हूं अजीव एतिफाक है, आया था ठाकुर साथ से काम मांगने, अब तुम्हें देख कैसा लगता है कि तुम्हें ही मांग लूँ क्या कहा? खुबसूरत भी हो, और खतरनाक भी मुझे बरसों से तुम जैसी लड़की की तलाश थी किसी लिए बंदा भी तक कुवारा रह गया बद्तमीज हे मेम साथ, बंदुक नहीं लोगी पिता जी, आप में किसी को नौकरी के लिए बुलाया था? नहीं तो बेटी वो तुम? नमस्ते ठाकुर साथ, मेरा नम राकेश है किसने बेजा है तुम्हे? किसी ने भी नहीं तो फिर किस लिए आया हुई है? नौकरी की तलाश में दुनिया में अकेला हूँ सिर्फ दो वक्ता खाना और सर चुपाने के लिए जगा चाहिए आपका नाम बहुत सुना था किसी और जगे नौकरी ढोड़ लो मुझे आजमी की जरूरत नहीं न सही लेकिन एक ठका हारा आदमी अब दर्वासत तक आया है उसे कम से कम पाकी लिए तु पूछो तुम्हे इस मामले में दखल देनी की कोई जरूरत नहीं ऐसे नहीं उन गुंडों की डर से तुम बाग पेटी भले बदल जाओ लेकिन मैं आपने घर की जित नहीं बदलू की दुर्गा की मा शाकर साथ माजी मेरी वज़े से परेशान होने की कोई जरूरत नहीं आपके हमदर्दी का बहत पाज शुक्रिया तुम लोग फिर आ गए? क्या चाहिए तुम्हे? इधर को आजने भी घोड सवार आया है? नहीं, तुम लोग यहां से चले जाओ यहां गुंडों का कोई काम नहीं ए बुडिया ए जब आंचमाल कर बात करो, चल जाओ यहां से बहुत दिनों से तुझे कलेज से लगाना चाहता था तुम्हेजी ठोड़े उसे क्या हुआ दूरका? जंदा नहीं छोड़ोगा भगो माफ कीजी ठागर साब मैं तो जाही रहा था लेकिन जब उस गुंडे ने आपकी लड़की पर हाथ उठाया तो मुझसे रहा नहीं गया बेटा हमाइसान फरामोश नहीं बेटा मैं तुम्हें कहीं भी जानी सूंगी तुम यहीं रहो दुरका इन्हें बाहर का कमरा दिखाओ सुनिये हाथ बुद होने के लिए पानी मिलेगा नदी सामने बह रही है नदी सामने बह रही है यह वाँ चले जाओ ओओ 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 खबरदार समालना बंदूग भरी हुई है फिकर मत करो मुझे चलानी नहीं आती क्या मतलब मैं तु सिर्फ तुम्हे देखना चाहती थी ऐसे पीछे से तुम अच्छे लगते हो अब बताओ आगे से कैसा लगता हूँ आगे पीछे दोनों तरफ से अच्छे लगते हो लेकिन पहले तुम यह बताओ कि तुम हो कौन और कहां से आये हो पहले बंदूग दो चलो अजीव राका है जो लड़की मिलती है बंदूग के सबाती नहीं करती अच्छा तब तो तुम मेरी दीदी दुर्गा से ही मिले हो तो तुमारी दीदी है क्या नाम है तुमारा मेरा नाम तो बेला है लेकिन तुमने नहीं बताया कि तुम कौन हो यू समझ लो तुमारा गुलाम क्या मुझे तुमारे घर में नोकरी मिल गई है लेकिन हमारे घर के आसपास नहीं आती, इसलिए दूर वो जो दिखे दिखा देता है ना, मैं वहाँ जाते हूं पकड़ने, यह देखो, आज पूरी पचास पकड़ी, देखो ना मेरा नाम राकेश है राकेश, तुम मुझे बंदूख चलाना सिखा दोगे आज तक किसी को गुली नहीं मारी, तुम मार दोगी, बिलकुल, तो मुझे बंदूख चलाना सिखा दो, फिर यहां जो भी घुंड़ा आएगा ना, उसे ठें, ठें, करके उपड़ा दूगी बंदूख के दस्ते को यूं कंदे से दबा के रखना, समझी, ऐसे नहीं कंदे से दबा के, जाते क्यों हो, यह बंदूख बहुत भारी है, जब तुमसे बंदूख ही नहीं उठती तो तुम निशाना के हाथ मरोगी, चलो पकड़ो बराबर, पकड़ो, एक आंख बंद करो पुदू मेरी तरफ नहीं, दूरविन की तरफ पुदू बहुत जोर क्या वाज आएगी न? तू तो सीख के रही मैंने इसलिए कहा था के दस्ता कंदे से दबा के रखना हाँ मगर तुमने मेरा हाथ क्यों छोड़ दिया तेरे कान कौन बन करता आरे बहुत दुखता है चलो नखरे बन करो मैंने चलो अठो निशानत जमीन पे और गूली पेड़ पे चलो बंदुख समालो मैं वो डाल हटा कर आता हूँ अच्छा तुम यह ठैरो पिस्तॉल फैंक दो अब बताओ तुम्हारा सरदार कौन है और कहां रहता है कैसा सरदार मेरा कोई सरदार नहीं बको मत तुम उस किरो के आत्मी हो जिसने हमारे सैक्रों मासुम लोगों की जान ली है समझ में नहीं आता तुम क्या बक रहा हो लेकिन अगर तुम्हे कुछ पूछना हो तुम मर्द की तरह सामने क्यों नहीं आते बहुत खुब, सामना करने की हमत है तुम्हे, आजमा के देख लो ये मेरा शिकार है फट्टेओне आकमने आजमा के दोजिए करने की कि जो ये जो बटके आजमा की अजमा के दोजमा की आजमा की मेरा हुँ आजमा कि अ 숃 कि तुमंछा की जीज़ पार शिकार मुग EBT झाल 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 अब तुम्हारी जिन्दगी मेरे हाथ है लेकिन मैं तुम्हारी जान नहीं लेना चाहता इसलिए कि मेरी तुम्हारे साथ कोई दुश्मनी नहीं क्या नाम है तुम्हारा शेरा और ये लोग मेरे साथ ये तुम सब इसी इलाखी के आदमी हो हाँ तुम्हारे पास कैसे तुम्हारे इसे जानते हो पहले तुम्हारा इससे क्या तालुक है ये मेरे पिता का गातिल है इसकी तलाश में मैं बहुत दूर से यहां तक आया हूँ अपने पिता के कून का बदला लेने के लिए चुप क्यों हो गए सबसे पहले मैं तुमसे माफी माफी मागने चाहता हूँ क्योंकि मैंने तुम्हे उस हत्यारे की गिरो का आदमी समझा तुम्हारी इसके साथ क्या दुश्मनी है यही वो खून का प्यासा दरिंदा है जिसने इस वादी को नक बना दिया मैं उस शेतान के चेहरे को कभी नहीं भूल सकता आज से हम दोनों का मकसद एक है शेरा मैं तुम्हारी तरफ तोस्ती का हाथ बढ़ाता हूं पहडी के पीछे क्या है यह तो मैं जानता लेकिन वो जो देवी का मंदिर है वहां मैंने इस किरो के आदमियों को कई बार जाते हूं देखा है लेकिन मंदिर के पास पहुंते ही नजाने यह लोग कहां गायब हो जाते है तुमने पता लगाने की कोशिश नहीं की नहीं देवी के परकोग के डर से हिम्मत नहीं हुई क्या मतलब कुछ दिन उसे नरजाने क्यों देवी हमसे नाराज है जो कोई भी उस मंदिर के पास जाता है वापस लोटकर नहीं आता मैं यहां का नहीं हूं शायद देवी मुसे नाराज नहौँ तुम्ही ठेरो मैं जाके देखता हूँ थेरो, मैं भी तुम्हार साथ चलता हूँ चलो शिरा देवी कभी गोलिया नहीं चलाती देवी के प्रकॉप की खबर गलत है यह मंदिर उन लुटोरों के हाथ में है अब चलो, लेकिन फिर आना पड़ेगा, चलो करें जआए यह फूल तुम्हारा हाथ नहीं पहुंच आ था, मैंने मदद कर थी यह चाको फेकर? अच्छा आप तुम यह बताओ, तुम कहा थे? यही पर था यही पर ना? आरे बोपनी इतनी दोर से, इतना पकर निशाना जूट, मैंनी मान थती, बिल्कुल नहीं यह काम करो इस फल को अपने दातों से पकड़ लो अगर मैं इसको भी उड़ा दू तब तो मानोगी ना बबबना, मेरी नाखवा कट गई तो? मेरा निशाना कभी नहीं चुकता अगर तुमको डर लगता है तो रहने दो हिलनाने बिल्कुल हाँ अब इदर अब फूर्ती से काम करें आज शाम तक पूरे तार खिच जाने चाहिए वरना शेरा के तेरी खाल खिच लेगा क्या फरक पड़ता है थोड़ी चर्बी कम हो जाएगी चल बेटा जल्दी अरे बयोपूफ देख के नहीं चलता है क्या क्या मेरी आंके पीछे हैं गया कौन हो तुम लोग कौन है ये लोग नो करें मेरी तरह मैंने ने रखा है किसे पूछ कर तुम्हारे बाप से शेरा तुम उन लड़कों के साथ ही हो ना जबाटे के पास काम करें नहीं वो मेरे साथ हैं मैं उनका सर्दार हूं सर्दार? सुनो, सुनो, सुनो तुम कहा चल दिये? अपना चाकु डूड़ने है मेल गया लाव मुझे दो नहीं दूंगी अरे, अरे, कहां जा रही है? अरे, जा जोगरे यहां चिपी हुए इतनी जोड़ से कलाई मरोड़ थी मेरा चाकु डेकर क्यों भागी थी? इसलिए कि तू मेरे पीछे पीछे भागे वो किसलिए? अरे, इतना भी नेल तुमझता जब कोई लड़का लड़की के पीछे भागता है तो लड़की समझ आती है कि वो लड़के को अच्छी लगी फिर क्या होता है? फिर? फिर दुनी में प्यार हो जाता है एई तेरा नाम क्या है? तेला और तू है कौन? मैं? ठाबर साथ की बेटी अरे, पापरी क्या हुआ? अरे, राकेश बाबू को पता चल गया कि मैंने तुमसे बात किये तो गोली मार देंगे तो तुम चाको मारते ना? तुम्हारे निशाना तो बड़ा पक्का है ना? क्या बक्ती है? वो तो मेरा उस्ताद है अरे, सुन, तू कहाँ चला काम करने नहीं, मैं तुम्हें नहीं जाने दूँगी क्यों? मेरी मर्जी, मैं आज तुम्हारे साथ नदी की किनारे तिर्खिया पकड़ना चाहते हूं कोई जबरदस्ती है हाँ है नहीं, तो मैं राकेश बाबू से तुम्हारी शिकाद करूँगी क्या कहेगी? कहूंगी के तुम्हें ये चाको दिखाकर मुझे डराया मुझे छेरा, मेरा हाथ में पकड़ा जूट क्यों बोलती है, मैंने तेरा हाथ कपड़ा तो आप पकड़ लेना धत अच्छा, मैं भी करती हूं तुम्हार शिकाद सुन सुन कसम से, लागू तेरे कदम से सुन सुन कसम से, लागू तेरे कदम से, रहा जाए ना हमसे गले लग जा, गले लग जा सुन सुन कसम से, लागू तेरे कदम से, रहा जाए ना हमसे गले लगे जा, गले लगे जा सुन सुन कसम से, लागो तेरे कदम से ना उलज रे हम से, तु चली जा, तु चली जा ए शेरा, ए शेरू, पहँच चला रे, आना ओफो, जाने लो ना बसे कफापिया मोरे, पकड़ मोरी भैया बसे कफापिया मोरे, पकड़ मोरी भैया पकर के फिर पाहों में तु उठा मुझे सया भारी कठरिया नहीं उठानी, छोड़ते पिछारे दिवानी हाई रे हाई, हाई रे हाई, हाई रे हाई तु चली जा, तु चली जा जाने देरे बड़ी तेरी होगी महरवानी आया इधर कलसी हुई, माफी दे दो रानी जाने देरे बड़ी तेरी होगी महरवानी आया इधर कलसी हुई, माफी दे दो रानी बैच कई में नहीं उठूंगी प्यार करेगा तभी हटूंगी हाई रे हाई, हाई रे हाई, हाई रे हाई ओ, सुन सुन कसम से, लगो तेरे कदम से, ना उलज रे हम से, तु चली जा, तु चली जा हाई, सुन सुन कसम से, लगो तेरे कदम से, ना उलज रे हम से, तु चली जा, तु चली जा हाई, गलिल जा दुर्गा मैं तुम्हारे साथ चलूगा किस लिए? तुम्हारी हिफाजद के लिए, तुम्हारा इतनी दूर अके लिए जाना चीक नहीं मैं अपनी हिफाजद खुद कर सकती हूँ दुर्गा की बात का बुरा नमानो बिठा, वो पड़ी जदी है मैंने कई बार उसे समझा है कि अकेले जाना अच्छा नहीं लेकिन वो किसी की सुनती नहीं वो ठाकुर साब की भी नहीं सुनती वो तो कुछ भी नहीं कहते जब से मेरा चंदन गया है दुर्गा और उसकी पिता बिलकुल बदल गए है चंदन कौन माजी मिल्रा एक लोग था बेटा चार साल का था अचानक नदी में ढूपकर उसे बचाने के कोशिश में ठाकुर साब अपने पैर खो बैठे आप हमारी मदद करने माना कोई नहीं जिंता मत करो माजी मैं जो हूँ आपने मुझे बेटा कहा है मैं कोशिश करूँगा कि आप तक कोई मुसीबत पहुचने ने पाए अगवान तुम्हारा भला करे पिटा अगवान तुम्हारा भला करे पिटा जगुते कहना अगली किस चार दिन के बाद मिलेगी चैक नाके पर खत्रा है पुलीस बहुत चान बीन कर रही है ज़रा हुश्यारी से काम लेना एक पार आप है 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 ग्या गोवीटि कैसी हो अर ठाकूर शाब कैसे है मैं भी ठीक हूँ ताकूर भी ठीक है चाचा जी लेकिन आज को आप हम पर शाक करने लगे है नहीं नहीं बेटी, यह तो ऊपर से हुकम आया है कि हर एक की तवाशी नहीं जाए चाचा जी, यह सेव खुले पड़े और आपके सामने है मैं हब जाओ खुशी से जाओ बेटी, भाजन सिंग अगली किस चार दूं के बाद मिलेगी वो तो मिल जाएगी जानेमन, लेकन मेरे प्यार की कश्टी को कम मैं धार से निकालोगी देखता हूँ कब तक जग्गा से बचती रहागी खाकोर, कुछ भेड़े चाहिए, गोश्ट खतम हो गया है आखिरी जबरस्ती कब तक रहेगी जब तक भेड़े खतम नहीं हो जाएगी सत्यान नाश हो जाए, जीना हराम कर दिया है मैं कहती हूँ, जैसे और लोग चले गए, हम क्यों नहीं चले जाते जाओ दो भेड़े निकाल लाओ कौन हो तुम? तुम्हारी मौत अच्छा, मुझे पता नहीं था कि था तुने गुंडे भी पाल रखे अब तो पता चल गया ना यहां से एक गेर भी बाहर नहीं जाए कि पमधने जाओ अ, हाओ नहीं शुम्हार व कि आप वाओ Hai बड़े आये भेड़ ले जाने वाले हाँ गुरू अब क्या किया जाए इन गुंदों से कहो कि भेड़े जहां से लाए है इन्हें वहीं वापस रख दे अगर इन लोगों को तुमने पेड़ ले जाने से रुका तो गोली मार तूँगी पेड़े लेकर फारण भार हो जाओ इसका मतलब यह हुआ कि तुम ठागुर साब की बेटी नहीं तुश्मन हो हाँ हमारे नीजी मामले में दखल देने के तुमें कोई जरूरत नहीं समझे अगर दुरगा ना रोकती तो आज उन गुंडों मेंसे कोई बशकन नहीं जाता आखिर दुरगा ने ऐसा क्यों किया मेरी भी समझ में नहीं आया शेरा चुपकेसे मैंन गुंडों का पेच्छा किया बकरिया लेकर वो मंदिर के तरफ जा रहे थे क्यों कि थाकुर ने आप गुंडे जो पाल रखके हैं जो तुर्गा के वज़े से जान बच गए का बगता रहे इस बात तो दोख खावे अगली बात पूरी त्याई के साथ है ठीक है ठीक है का बगता है कर दो कर दो कर दो आया कर दो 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 हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है तैसे लाओ कभी तो प्यार से दो बाते कर लिया करो जाने मन आखिर कब तक तरपाओगी हुआ है हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ हरामजादे, तेरा काम है माल लेकर पैसे देना, हमारे गिरोग की लड़की को छेडनी की तुझ में हिम्मत कैसे हुई? फिल कभी ऐसी गलती नहीं होगी, आगर हुई तो जिन्दा गार दूगा समझे कुटे, चलाए! फिल कभी ऐसा नहीं होगा, पैसे? कितने? 20,000 आज मुझे मालूम हुआ, कि उस दिन तुम उन गुंडों की तरफदारी क्यों कर रही थी? इसलिए कि तुम उन में मिली हुई हो? नहीं! बको मत! तुम अफीम बेचती हो! शर्म की बात है जानती हो ओ अफीम कितनी बुरी चीज है जो इंसान को गला गला कर मर डालती है उसके जिसम को खुला कर दीतिया तुमने कभी सोचा है के तुम कितने इंसानों की जिन् दगी से खेल रही हो आखर तुमें वह झाम प्शाशबा हों जो पर डिया इस ठीध दूसे को ना पर आखरीश को सुक्षे किसको देती हो मैं और उस सकती हमारा करें ऐख सन्वान्ज कना वह क्योंना तुम्हों होती हिinea सो क्शची wanna अब यह जलील काम तुम्हें ज्यादा देर करना नहीं पड़ेगा। लेकिन तुम, तुम क्या कर सकते हो। मैं तुम्हारे भाई को उनके चुंगल से उठा के ले आऊँगा। और उनके गिरह को खबन कर दूगा। लेकिन, क्या तुम उनके सर्दार कागडा बता सकती हो। नहीं, लेकिन सुना है पाड़ी के उस पार कहीं रहता है। चागुर साब, आपने क्यों तकलिफ की। दुर्गा ने मुझे कहा है। उसने तुने सब कुछ कह दिया है। तुम्हारे और हमारे बीच में एक परदा था। इसलिए मैं कभी खुल खर बात नहीं कर साथ तुमसे। अब तुम हमारी मजबूरी को चांदते हो। बेठा। आज तुमसे सर्फ यही अलत्जा है, कि ऐसा कोई काम न करना जिससे मेरे चंदन की जिंदगी। आप चिंता न कीजिए ठाकु साथ। चंदन को सही सलामत वापस लाना, मेरा फर्स है। मागवाद तुमारी दोग स्याकंदी, दोग स्याकंदी। मंदिर के अलावा सिर्फ यही एक जगा है शिराप। जहां से हम इस पहाड को पार कर सकते हैं। लेकिन बीच में इतने गहरी खाई है गुरू। रास्ता कहा है। अगर रास्ता नहीं है तो हम बना लेंगे। रस्ती का पुल बनाकर हम इस खाई को पार कर लेंगे। दीस हजार। दीस हजार। अगर इसी तरह मेरा काला सोना पित्ता रहा, तो एक दिन सारी तुनिया मेरी मुठी में होगी। शेरा, एक बार ये पुल तयार हो जाए ना, तो दुश्मन हमारी मुठी में होगा। हमें, मैं मिले मैं बनाकर के में है। वह ना डूज क महतने है। यही कि मैं समझी कि तुम कुछ और समझी सच बताव ना दीदी बात क्या है क्या बात है बेला कुछ भी तु नहीं कुछ भी तु नहीं फिर आज ये तियोहार वाले कपड़े ये बालों में फूल वूल वैसे मन किया सोच आज मैं भी तरह जाओं जाओं हाँ तो इसका मतलब ये हुआ कि तुम्हे भी किसे प्यार हो गया है बेला हाँ मुझे तो हो गया है मैं तो अपने बालों में फूल इसलिए लगाती हूँ कि वो मेरी तरफ देखे कौन है वो शेरा क्या बक्ती पागिल होगी एक तो आपना नौकरे दूसरा न जाने कौन है कहां से आया है जो भी हो मुझे तो बहुत पसंद है बेला मुझे सित्रा मिलना बिल्कुल पसंद है आज की बार तुससे कभी बात नहीं करेगी समझी दुर्वादा खुलो राकेश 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 तुर्वादा तुम इतनी रात गए राकेश तुम जरह मैं साथ चलो कहां बेला शेरा के साथ जंगल की और चली गई है शेरा के साथ अहां बेला भी बहुत नादान है अपना भला बुरा नहीं समझती मैं शेरा को अच्छी तरह जानता हूँ वह बहुत शरीफ आदमी है तो फिर इतनी रात गए बेला के साथ क्यों रहा पूछना पड़ेगा अरे बुद्धू इसी को तो प्यार करते है अब बता तू मुझसे प्यार करता है हां प्यार करता है बस तो फिर मुझे यहां से भगा कर लेचल क्या हां यहां क्या रखा है जब दे को खत्रा जान का डर हम लोग यहां से दूर किसी शहर में रहेंगे वा हमार अपना एक घर होगा, बाल बच्चे होंगे, फिर हम लोग बच्चों के लिए ना तिट्लियां पकड़ेंगे बच्चे हो शादी की भी ना, अरे शादी के बात तो होंगे बुद्धू, हम लोग यहां से भागते ही ना, शादी कर लेंगे नहीं, नहीं, मैं तुम्हें चोरों की तरफ भागाकर नहीं ले जाओंगा तो फिर पिताजी से बात करूँ ना? जरूर करूँगा, लेकिन वक्त आने पर मुझे आपनी एक कस्म पूरी कन्यी है, जिसे सिर्फ राकेश बाबु जानते है अच्छा, तो इसका मतलब यह हुआ कि तुम्हें राकेश बाबु पर मुझसे ज्यादा भरोसा है मैं उन्हें अपना गुरु मानता हूं बेला अरे तभी तो जैसा गुरु वैसा चेला, दोनों को प्यार करना नहीं आता और वो जो तुमारा गुरु है वो तो तुमसे भी जड़ा बुद्घु है आज तक समझ नहीं सका की दीधी उसे कितना चाहती है तुम्हारे दीधी राकेश बाबु को चाहती है अर दीधी ये समझती है कि मैं कुछ नहीं समझती राम कसम क्या जोडी बनेगे दोनों की न? अरे पहले तू अपनी जोडी के बारे में तू पैसका कर कर लिया क्या? बताओ हाँ, बता रात बहुत हो चुक्ये, तू जाकर सोजा क्या ख्याल है शेरा के बारे में मैंने कहा था न वो बहुत शरीफ है क्या बात है क्या बात है तुम इतनी परेशान क्यों हो? मैं? नहीं तो तुम क्या समस्ती हो कि बेला ने जो तुमारे बारे में कहा मैंने उसे अखिकर लिया तुर्गा अब हम आच रभी नहीं रहे लकिन इतने दिनों की पहचान के बाद तुमने कभी नहीं पूछा कि मैं कौन हूँ? कहां से आया हूँ? चांदती हो मैं बेशुमार दौलत का मालिक हूँ मैं दुनिया में जो चाहूं कर सकता हूँ तुम्हारे यहां काम करने के सिर्फ एक ही वज़ा है हमारी पहली मुलाखात जिस दिन तुम उस यंगली खोड़े का पीछा कर रही थी उस पर काबू पाने के लिए मैंने सोच लिया कि तुम मुझ पर भी काबू पालोगी जानती हो दुर्गा मेरी जिंदगी में बादसी लड़के आई लेकिन कोई ऐसे नहीं मिली जो अपनी लगे तुम जैसे लगे ही लगे ही लगे लगे मैंने लोगे तुम एज़ लेकिन कोई भी लगे लेके लगे लोगे लोगे बाहेए लुढ़े भीवाए लोगे ही लोगे लोगे झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करें जहीं हमारे साथ करने वाले थे इन दोनों के हाथ पैरसी से बांद के और इनी के घुड़ों के पीछ बांद दो कर दो इसका मुझा बंदू के समारो अबसादे यह सब तुने मुझे पहले क्यों नी बताया उनको आपके सामने जिन दालाना चाहता था अगर इस बात का पता सर्दान को चल गया ना तो तुम हराम खोलों के साथ मुझे भी गुड़ी से उना देगा इसका मतलब यह हुआ कि ठाकुर को एक ऐसा आदमी मिल गया है जिसका जिन्दा रहना हमारे लिए खतरनाख है आज मुझे बुलाया है? हाँ बेटा, आज दसरे का दिन है मैं तुम बुली गया था जी बेटा माजी आज की दिन हमारी हाँ कम से कम पांट सो आदमी खाना कगते थे सारी रात खुशिया मनाते थे दूर दूर से ठाकु साब को लोग मिलने आपसे लेकिन आप ठीरे सखी माची समय बहलते हुए देर नहीं लगती आज पांस वागी न सही लेकिन हम लोग तो है और हमें खुशिया मान से काम लोग सकता है तक धूम न चो न शे में जूर जारा हमसे है थोड़ी दूर आने वाली बहार जुमो फ्रे गाओ फ्रे आओ फ्रे आओ फ्रे आओ तक धूम न चो न शे में जूर यारा हमसे है थोड़ी दूर आने वाली बहार जुमो फ्रे गाओ फ्रे आओ फ्रे आओ यारा स्वाना जो प्रे आओ गाओ आओ आओ यार आओ आओ ये कंगन के हाँ, ये पायल के पाओ ये कंगन के हाँ, ये पायल के पाओ ये बिंडिया के बस्ती, ये थुनके काओ ओ हाई गलब कितना सुना था सब आच होने तो भूंग जुकी जन्ता, तक जुम, तक जुम एतक जुम नाचो नशे में दूर यारा हमसे है थोड़ी दूर आने वाली बहात जुमों से, गाओ से, आओ से, आओ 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 आड़ा नंगले ये बाहों कहा आड़ा नंगले ये बाहों कहा मैं जीना सिखाओं मैं सिखलाओं प्या मिलते दनमा मनाएगे हम आज दिल से दिल मिलने का चाहा तक जुम तक जुम ना चो दशे में चूल यारा हमसे थोड़ी दूल आने वाली बाहा जुम तक जुम ना चो दशे में चूल यारा हमसे थोड़ी दूल आने वाली बाहा जुम ने चाहो दे आओ दे आओ जुम ने चाहो दे आओ दे आओ जुम ने चाहは। प्रुट प्रुट पालने की कोशिश की तो तुमारा भी यही हाल होगा समझे पाने पाने तुझे भी पानी चाहिए ठूप राकिश तुम्या राकिश राकिश तुनुश प्रुष बहुत फूशो राकिश बहुत बहुत फूशो तुर्खा मुझे सजय violence प्यारने ये बचाया है मात की भी हिम्मत नहीं हूई राकिश गूरी क्यों मुझे भगवान ने मेरी सुन ली मुझे आशिरवात हो माजी ताके मैं 하기 आपके जल्दी से ठीक हो झाऊ ंर आप की चंदन को जल्दी वापस लेयाओ चंदन! मैंने तु तुम को कहा था कि मा रख चंदन नहीं माजी आपका चंदन जिंदा है चंदन जंदा है? क्या कहा? चंदन जंदा है? आप बूलते क्यों नहीं? तुम लग मुझे क्या चुपा रहे हो? माजी, ठाकुर साथ, मुझे माफ कीजिगा, मेरे मुझे अच्छानक निकल गया. लेकिन चंदन है कहा पिता जी? राकेश को अभी अभी होजाया, उसे जरह अराम करने दो. तो जा, मुझे से फूल हो गई. नहीं, राकेश, अच्छा हुआ. कभी ने कभी तुमा को पता चल नहीं था. अवलाग को खोकर मा के दिल पे क्या गुजरती है, ये तुम लोग में समझ सकते. सत्या नाश हो जाए उन लुटेरों का, जिनोंने मेरा बच्चा मुझे छीदिया है. तो जाने, वो कैसा है? किस हाल में है? शानत हो जाओ, शानत हो जाओ, दुर्गा की माँ. घीबेस से काम लोग. मैं कुछ नहीं सुनना चाहती. मेरा बच्चा मुझे लाके तो, मेरा चंदन मुझे लाके तो. अपने महमानों के खाने का वक्त हो गया. खाने का? अरे मार खाने का. राकेश? राकेश? यह क्या कर देख रहा हुआ? देख रहा था कि असालतने बंदूख चला सकता यह नहीं. कोई जरूए नहीं. जब तक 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 तुम बिलकुल अच्ह ना हो जाओ, आराम करूख. किसके उपम से? मेरी. यह. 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 पेला ने मुझे बताया, कि जब तक मैं ब्याश रहा, तुम मेरे पास एक परगली भी नहीं आठी है. क्यों शेरा सर्दार, तुम्हारा दमाग ठिकाने आया या अब भी अकड़वाकिया? तुम्हार, पानी पिला दो. पानी पिला दो. लेकिन एक घूट से ज्यादा नहीं, वरना यह मर जाएंगे और किसी काम नहीं आएंगे. और कल सबह इन सबहों को पाड़ के उस पाड़ ले जाओ, और काम से लगा दो. राकेश, तुम वहाँ केले नहीं जाओगे, मैं भी तुम्हारा साथ आओंगी. नहीं दुर्गा, तुम्हारा यह रहना बहुत जुरूरी है, ताकि बहादर को किसी खिसम का शक नहीं हो. तब तो मैं तुम्हारे साथ चलूगी. मेरे साथ कोई नहीं जाएगा. लेकिन उस पार बहुत खत्रा है राकेश, और तुम अकेले हो. तुम्हारा प्यार मेरे साथ है, माजी का अशिरवाद भी मेरे साथ है. इसलिए गोली लगने के बाद भी मुझे कुछ नहीं हुआ. और मैंने जो भगवान से प्रात्ना की थी, वो सब क्या बेकार हो गई? प्रात्ना कभी खाली नहीं जाती. वो आप काम आएगी तेरे शिरा और चंदन को वापस लाने में. कर्के लात्ना कुछ लात्न को वोली वाधाद लात्ना की बामा अरू Catischाच कर्के फोने में विबते और जात्ना की वी, कर दोहार कि बालता है झाल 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 चाहे फिर तुम ना आना एक बाद जाने जाना तुम जो में जाओ एक बाद मैं भी सितला तुम वह बहाँ अहाँ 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 तुम जो में जाओ एक बाद मैं भी सितला तुम वह बहाँ भूले ना तभी सारी जिंदगी अल्ला की पसं अरहाँ अहाँ एक बाद जाने जाना एक जार करते जाना जूरती ही कह दो मेरा दिल रख लो चाहे फिर तुम ना आना एक बाद जाने जाना एक दार करते जाना जूरती ही कह दो मेरा दिल रख लो चाहे फिर तुम ना आना एक बाद जाने जाना एक बाद जाने जाना आइक बार जाने जाना बार जाने जाना कर दो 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 हो टो झाल, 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 झाल झाल, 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 झा झाल वाल अजय कर दो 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 का अगिर लें तुद्र का जारा है वानले लिए तागी मजज जा अगी लगिया जल जन जल गी तुधा कि शैसारा दोस्ते हैं पिचार भुकातियां सब कोच्वी में बने है अरे मैं तुम्हें भूले किया था सब लोग आंदू जाने में लगे हुए यहीं मोटा है उजो मजब पने जब रखे शेर साथ शेर साथ सबसे पीछे जरुर राकेश कहात है सबसे पहले उसने अपने आपको अजाब किया पिर चंदन को रहा किया आप उसने लगाई थी और तुम सबसे सबसे वाकूफा आप भुजाने में लगे रहे रहे इतने में उस बच्चे को लेकर फराद दुए जी चाहता तुम सबसे गुली सोड़ा तुमने ठीक कहा तुमने ठीक कहा तुर्गा ऐसे लापरवा लोगों को गुली से ही उडा दिना चाहिए तुम अठाकुर की बेची चंदन के साथ मिलकर भागने की कोशिश कर रही थी मैं इन दोनों को पगड़कर तुम्हारे पास ले आया हूँ ताच्यो बे मगर तुम तो इससे महपत करते थे आरच से महपत बेखूफ करते हैं मगर तुम इतनी देर तक ठाकुर के घर में रहें उनकी नजर से बचने के लिए मैंने वहाँ थोड़ी देर पना जी लेकिन मेरा असली मकसद तुम तक पहुंचना क्यों तुम्हारे गिरव में शामिल होने के लिए क्योंकि मुझ पर यहां खानून या पुलिस के नजर नहीं पर सकती मगर मैंने तुम्हें मौत की सजा दी थी तुम्हें भागने का मौका भी मिला भाग ही नहीं गया इसलिए के मैं तुम्हरे यकीन हासी करके अपनी वफादारी साबित करना चाहता था ताके तुम मुझ पर पूरा वरोसा कर सको किसी पर भी पूरा वरोसा करने में मुझे बहुत देर लगती है तुम जंदल को वापस ले आए इसलिए आज से तुम मेरे ग्रोब में शामिन हो गया है तुमने यहाने की चुर्ट कैसे की जानती हो इसकी सजा क्या है मात तुम्हारा जंदा रहना मेरे लिए बहुत जरूरी है इसलिए तुम्हें वापस लेश दिया जाएगा नहीं इसका वापस जाना ख़तर इसका खाली नहीं यह पलिस को इतला कर सकती है हाँ तुम ठीक है तो लेकिन तेरा माल किसके जरी बेचेंगे इसकी छोटी मेहन बेला गाए खमीन ने इतने रोज हमार अन्लमक्त आया हमने तुझे अपना सब्जा और तुने तुने हमें इस्टावला दोका दिया खमाश बहादर इसे भी दूसी होटों में साथ काम पे लेवाद लेजा इसे और जमेरी तुम जी इसे कामेर में बंद कर जा और तुम मेरे साथ हाओ अब देखता हूँ कौची चाल चलोगे बादफूब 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 जाने किसी ने खेट पुरा देला दिया क्या हराम सादो जब अफीन का खेट चल रहा था तो तुमने कहा थे जाओ जाकर पता लगाओ किसने आख लगाई है वर मैं तुम साथ को गोडी मार तूगा सर्दार अगर आपके दराजने हो तो ये काम मुझे करने दीजे ठीक है ठीक है जाओ सुनो मुझे यहां सर्दार ने बेजा है मैं जानता हूँ ये खेट जिलाने में तुम सब कहा रहा है देजर ने सला जाओ तुमनो Tुमा ल१। में पूचतर हूँैừa मुझे माणता जो इस जिनागी ये खेट मैंने दिलाया ये खेट मैंने जलाया नहीं नहीं मैंने मैं तीन तक गिंता हूं अगर तुम में से गुनेगार अभी सामने नहीं आया तो मैं एक को गुली से उड़ा दूगा एक, दो, फेलो! सलाह मैंने दी थी. खेप को जलाने के जिम्मधारी सिर्फ मेरी है. तो मैं मैं कुछ और ही समझा था. लेकिन मैंने ही जानता था कि तुम भी सर्दार के शिकारी कुटों में से एक निकलोगे. चलाओ! चलाओ! आये, आये, आये! मुझे इस बात का पूरा यकीन है, कि आपके सिवा इन जाहल मजदूरों को और कोई नहीं बढ़का सकता. राकेश, तुम इंतहान में काभ्याब रहे. यह है एक पुलीस साफिसर, जो दो साल पहले मुझे पपेड़े आये थे, लेकिन खुब ही पकड़े गए! मैं कैद में रखा, कड़ी से कड़ी सेजा दी, पिछले दो सालों से तुम मेरे बुलाब, मेरे तुकड़ों पर पलते रहे, फिर भी तुमने मेरे खिनाफ सर उठाने के इम्मत की? एक पोलिस ओफिसर आखरी सांस तक अपना फर्स पूरा करने की कोशिश करता है, ओ, लेकिन अब तुम्हारी सांसे किंती की रह गई है, मौस से डरना तो मैंने उसी रोज छोड़ दिया था जिस रोज मैं पोलिस पर्थी हुआ था, मैं चला जाओंगा, कोई और आएका, लेकिन इतना याद रखो, कानून एक ना एक दिन बड़े से बड़े मुझ्रिम को अपनी ग्रफ में ले लिता है, और तुम, तुम तुम मुझ्रिम ही नहीं, बलकि एक शैतान हो इनसानियत के तुश्मन, तुम अफीम जैसा सेहर पैदा करके दुनिया को तबार बार बार बात कर रहे हो, जांते हो, इसमें क्या हैं? शर्वत, इसकी पीने से तुम्हारा गला, हमेशा के लिए बंद भुजए है, लोग पिलो, पिलो, पिलो. हाँच, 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 अब ये साबत हो गया कि तुम पुलिस के आध भी नहीं हो, इसका मतलब ये है कि तुम को मुझ पर शक था लेकिन अब अब उजय तुम पर पूरा भरोसा है इस लाश को बाहर ले जा और हर मजदूर को दिखाओ ताके आएंदा किसी को खेच जिलाने की हिम्मत नहों तुम मेरे साथ हो आज मैं तुम्हे बोरात बताऊंगा जो आज तक मेरे बहादर के सिवा कोई नहीं चानता ये रही मेरे आज तक की महलत की कमाई मेरा काला सोद जिसकी मांग दुनिया के हर मुर्थ में हर मुर्थ में है ये कम से कम सब numerous कमाई मेरी दॉड़त भी है और मेरी ताक्त भी है दुनिया की बड़ी बड़ी का कजरिए सारी दुनिया पर कभशाकरना चाहती हिं उन्हें अपना गुलब वटा रड़ना चाहती है उने, उन पर कावव लुपा कर, उन पर कावव पाकर उने अपना घुनाम बना सकता हूँ और ये दिन, एक दन, आरे दुनिया मेरी इस मुठी में होगी ये मेरी तरी तमन्ना है TAMZEER समझने की कोशिश कर रहा हूँ जहां तक मेरा ख्याल है यह तुम्हारी सारी तमनाय पूरी होने के दिये, सबा क्रोड साल लग जाएंगे, जबकि ये काम सिर्फ दो महीने के अंदर हो सकता है, कैसे, कैसे, आज शायद तुम एक महीने के अंदर बीस या पच्छी सार रुपय का माल जिरा से भेज सकते हो, लेकिन मैं, मैं तुम्हें मैं सिस्की इंपता सकता हूँ, जिसके जर्ये तुम्हें एक महीने के अंदर बीस या पच्छी साल रुपय को आ सकते हो, तुम्हें कहना क्या चाहते हो, मैं कहना यह चाहता हूँ, कि तुम्हारा इनाखा हिंदुस्तान की सरच से बाहर है, और इस लाखे के साम में जो तो बहाँ पुरश्ची, बहाँ से लोग भी मारे गए, और आखिर कार में इस नतीजे पर पहुंचा है, कि इस पहाँ को पार करना नमुम्किन है, नमुम्किन है, लेकिन मैं मुमकिन कर सकता हूँ, इस पहाँ को चीर के, मतलब उसमें सुलंग बनाकर, सुलंग, क्या तुम्हे जो जो चाहिए मिले आज तक मेरा कारा सुनो सीरे की तरह था तो तराशा नागयो तुम्हारी स्रोंग उसे कोहे नूर बना देगी कोहे नूर बना देगी क्या चाहिए तो कित्ली दॉर चाहिए बोलो क्योंकि जेतना कमाऊगे उसका अधा हिस्सा 50-50 तुम्हारी जिन्दगी प्यारी है यह नहीं करेक्ट है ठीक है ठीक है हमें मन्जूर थिस्टी फिस्टी उस विचारे की मौत राकेश की वज़े से भी शेरा मैंने तुछ से कई बार कहा कि राकेश पे विश्वास मत कर हमारे साथ गदारी करके वह सालह सब्दार का अदमी बन गया और अब एक एक करके हम सब मारे जाएं दोस्त पहंना और भी ठोके से क्या हो गया है तुझे मेरे आखे खुल गई है तुम्हें दोस्त समझका आज तक धोकी मेरा लेकिन उस पुलीस वाले के मात के बाद होश्मिया शेरा पहारी सीना है छे के छे गोली चला दो वरना मैं बच गया तो तुम्हें जिन्दा नहीं छुड़ूँगा मुझे अफसूस है कि तू भी मुझे औरों की तरह गलत समझा पॉपी सिंग उस पलिस आफसर को किसी भी हालत में जिन्दा नहीं छोड़ता इस इतिफाक ने मुझे पॉरा वरोसा करता है अब उसे ख़त्म कर देन में मुझे ज्यादा देर नहीं लगेगी मुझे बेवगुफ मत बनाओ तुम्हें पॉपी सिंग को माने का कई बार मौका मिला है फिर तुमने उसे छोड़ क्यों दिया मैंने उसे जान बूच कर छोड़ दिया है इसलिए के पहले मुझे चंदन को बचाना है उसके बाद मैं पॉपी सिंग के साथ साथ उसकी अफीम और उसके गिरह को खत्म कर दूँगा मुझे इसके लिए तुम्हारी और तुम्हारे साज्यों की जरूरत होगी इससे पहले तुम्हारे साथ करना होगा कि तुम बादी सिंग आदमी नहीं हो अगर तुझे मुझ पर भीक ही नहीं आता तो यह ले पिस्तॉल और मुझे गुली से उड़ा दे भूल हो गई गुरू बहुत भूल हो गई के लंदे हैं के लंदे ही के लंदे मुझे पजया लोगा बात्त भूल भूल आपने आपको राकिश बापका दोस्त करता है और आज जब उनकी मदद करने के लिए तो यहां बेटा श्राप की रहा है में साब मेरे दिल बहु कमजोर है हर दुमागे के साथ दिल की धड़गे ने बंबरे लगती है एक गुट पिले दाओं तो फिर से चाल हुआ जाए दिया लेकर में साब तू यहां कैसे भज गई भागो जाले अपनी जानवा जाओं मरेको पिशादाओं शरम बरोगा आज कई दिनों से लिदी की कोई खबर नहीं है मैं झाओंगी मा मैं तुझे नहीं जाने तू कि नहीं जूँर मैं जुरूर मैं तुझे हरकेस नहीं जाने तू कि जमनद गया दुर कर गई अब तू ही आना जाती है उन्हें नहीं कि एक आप्टेश कर दो दो दोगाई है है मिस्टेराकेश काम कैसे चल रहा है आप स्टीक चल रहा है सदार वरी गुड वरी गुड काम काफी सक्थ है क्यों पत्थर काफे सख्त हैं वक्त लग जाएगा राकेश सुरुंग का काम दस दिन के अंदर खत्म हो जाना चाहिए क्योंकि आज से दस दिन के बाद अफीम के पौदर पर चीरा लगे और उस दिन में मुझदूरों के लिए एक बहुत बड़े जिसन करवाता हूँ पर चाहता हूँ कि सुरुंग का काम भी उसी दिन पुरा हो जाए इस बात की मुझे आप से ज्यादा फिकर है सर्दार जानते हो क्यों इसलिए कि मुझे रुपया चाहिए और मैं आपका 50% पात्नर हूँ बहादर तुम सर्दार मुझे गोली माल दो क्यों मैंने इतने अर्से तक वफादारी से आपके गुलामी की और आज एक अजनवी नहीं मेरी जगा ले ले आप उस पर मुझ से ज्यादा बहुरूसा कर दे लगे तुम बेवाकूफ बहादर समझते नहीं अभी जाकेश मेरे लिए बहुत काम का अप्मी है जैसे ही मेरा काम निकल जाएगा उसका भी वही हाल होगा जो पुलीस ऑफिसर का हुआ है कल सुबह आफीम के पौदों पर चीरा लगेगा और इस खुशी में पापी सिंग एक बहुत बड़ा जिशन देगा तुर्गा तुम इस जशन में चमेली के साथ ना जोगी इसलिए के पापी सिंगों किसी खिसम का शक नहों उसके बाद किस बाद दिएाएं प्रेड़ा ला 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 खुझ फजब जारा चलाए खुझ जारा खुझ कुई आया ने बिंदे कुई आया ने बिंदे ललला कच बाता है वसक्ति में नाची ले कुई आया ने बिंदे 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 ललला कच बाता है वसक्ति में नाची ले कुई आया ने बिंदे कर दो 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 कुई गया जाने दिदे कला में जबाता में जगती देना जीले कुई आया जाने जाने दिदे कुई आया जाने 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 है प्ताजी उन्छी पर लोü, लोगने, और उन्छी खुताजी फ्ताजी थिताजी उन्छी, खुताजी आ दिया गर है। कि अगेश कुम कहा हो तुम नहीं हो तुमने गदर किया था राकेश के आज कम पूरा हो जाएगा मेरा काम तो खब्य हो चुका सिर्फ आपी का अंजजार था लेकिन इस सुरंग का दूसरा सिरा याने मौद मौद किसकी मौद जो पुलीस के फाइल के मताबिख बात पहले मर चुका है याने तुम पापी सिंग अगर तुम पुलीस के याद निकले हैं नहीं तुम इसाद्री को पहचानते हो और से देखो नहीं मैं इस आज तो तभी नहीं देखा तुम ने इनका खून किया था आज से पंदरा साल पहले क्या होगा मुझे मुझे कुछ याद नहीं कोई हैं मेरे पिताजी मैं यहां इनके खून का बदला लेने आया था लेकिन तु तुम सिर्फे पातल लुटे रही नहीं बलके आदमी के वेश में शैटान हो इसलिए तुम से पहले तुम्हारे इस पैदा कि उन्हें जहर को ख़पन कर देना बहुत जरूरी हो गया अफीन के सारे खेट जला दिये गये हैं और तुम्हारा यह आज तक का जमादिया होगा पाना सोना यह रहा जो हमेशा के लिए यहीं दफन किया जाएगा चूंकि थोड़ी ही देर में इस सारी सुरंग को डाइनमाइट से उड़ा दिया जाएगा और साथ में मुझे भी बहतर तो यही होता लेकिन मैं तुम्हें पानून के हवाले करूंगा ताकि सारी दुन्या पानृ मैं अकुड़ी थे गृष्श्टी दुब द्रीते दुबमें जी आतया प्रूवचि दख़इएगा फैंग अप्र यहीं वंदी दुन्दॉचिए जिन्दूगी वर्मोथ की यनिके दिर्सक्राइब जिन्दूगी मेरी और मौत तुमारी का अधेटा प्रूगी नही और दूनों को साथ रहा हगा जंके चगर भर फायदों फिर पलट गई सिर्दार अचित्क एक था सिंदगी और मौत की जंदगी मेरी और मौत तुम तोनों के मैं रहना डेक्ल Jazja कोलद कमेर ! तुमहारा केल बी खत्म होच का हूट 可以 कुट्टा बना कर रखा लेकिन तुम ये भूल गए कि हर कुट्टे का एक दिन आता है ये ये कैसी बाते कर रहे हो बहादूर तुकी जो कुछ चाहिए तु ले ले अले तु तो मेरा ताय हाथ हो रहे था लेकिन आज से कट गया वो हाथ और मुझे जो कुछ भी चाहिए मैं खुद ले सकता हूँ लगा दो इन दोनो को बालूद ठकेल दो इन दोनो को सुरंग के अंदर उन दोनो के खतम होने के बाद इन सब को गोली मार देनो झाल थाई दोनो का सकता हुआ झाल दोनो इन दोनो को बालूद जोनो की उटा चाहिए नहिए ये है वोन, की आप दोनो की लेकिन समय को वोली मार दोनो झालो बिंसा ग्रामी खेस घरना bubb इंसानी है बहादूर, यह रुपे उन लोगों के है, जिनके तुमने बस्तियां हो जा रही है, और अब यह उनी बस्तियों को बसाने के काम आएगा के काम आएड़ा हूजा इंके बस्तियां बस्तियों के बाद़ाद हूँ काम बस्तियां बस्तियान हाँ झालाव में एड़ा हूँ झाल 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 झाल